मेरे साथ आरजेडी के विधान पार्षद एमएलए डॉक्टर RAMBALI SINGH CHANDRAVANSHI हैं, जो अति पिछड़ा सेल के जो अध्यक्ष भी हैं, स्टेट प्रेसिडेंट हैं, और वो स्टार प्रचारक भी हैं आरजेडी के। और जिस तरह से एक इक्वेशन बन रहा है उसमें उनकी बहुत भूमिका है, वो मेरे साथ हैं। उनसे समझेंगे कि कैसे संभव हो रहा है और क्या ऐसी वजह है जिससे वो बड़ा तबका जो कल तक bjp को वोट करता था या nitish kumar के साथ था, वो तेज़ी से आरजेडी के साथ आया है। सर, ये ऐसा कैसे हुआ? मतलब ये 10 लाख का असर है जॉब का या कुछ और स्ट्रेटजी आप लोग?
देखिए, ऐसा है कि मैंने अपने जीवन में बहुत सारा चुनाव देखा बिहार के अंदर, लोकसभा विधानसभा का हो, लेकिन यह चुनाव अन्य चुनाव से थोड़ा भिन्न पा रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी चाह करके भी उसके पास सब कुछ तंत्र मंत्र थे, लेकिन अपना एजेंडा यहाँ बिहार में चुनाव का नहीं बना सकी। यह हम लोगों के लिए पहली जीत है कि आज भी मुद्दा बना बेरोजगारी, मुद्दा बना विद्यार्थियों की समस्या, मुद्दा बना किसानों की समस्या और मुद्दा बना विकास। तो यह विकास की चर्चा सो कॉल्ड एनडीए के लोग करते थे, लेकिन विकास से वोट मिलता नहीं था उनका, उनके हिडन एजेंडा होता था सांप्रदायिकता, हिंदू मुस्लिम फैला करके लेते थे। लेकिन यह चुनाव हिंदू मुस्लिम पर यह जाति और धर्म से ऊपर उठ करके चुनाव लड़ी जा रही है। और मैं भी करीब करीब पच्चीसों विधानसभा क्षेत्र में घूम करके आया हूँ और वहाँ मैं साफ झलक रहा है कि सारे जाति के लोग और सारे धर्म के लोग ये महागठबंधन को वोट कर रहे हैं। उसके पीछे कारण है कि बिहार के अंदर बेरोजगारी की जो बात उठाया हमारे नेता ने, बेरोजगारी यात्रा भी निकाली उन्होंने, और सबसे बड़ी बात है कि उन्होंने पहली बार घोषणा किया कि मैं, मेरी सरकार अगर बने, हमारे नेता तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने कहा कि अगर मेरी सरकार बने, बाद में उसको गठबंधन ने भी, महागठबंधन ने भी उसको एडॉप्ट किया संकल्प पत्र के माध्यम से, हमारी सरकार बनी तो मैं 10 लाख बेरोजगार नौजवानों को नौकरी दूंगा। 10 लाख बेरोजगारों की नौकरी देना ये पॉलिटिकल पार्टी जो थे हमारे विरोधी एनडीए को ये बर्दाश्त नहीं हुआ। इस पर तरह तरह के चर्चाएं शुरू में उन्होंने किया और कहा कि इसका ब्लू प्रिंट दीजिए। ब्लू प्रिंट साफ था कि साढ़े चार लाख के आसपास स्वीकृत पोस्ट ऑलरेडी पड़े हुए हैं बिहार के अंदर, जहां पर nitish kumar कुंडली मार के बैठा हुआ था बरसों से, और एक तरफ ये कुंडली मार के बैठा हुआ, दूसरे तरफ हमारे बेरोजगार नौजवान जो हैं आत्महत्या करने के लिए उतारू थे। तो यह इतनी बड़ी विकराल समस्या आगे बिहार के अंदर हो गई है कि इससे युवा वर्ग में काफ़ी उत्साह हुआ कि 10 लाख लोगों को पहली कलम से पहली कैबिनेट में नौकरी देंगे। तो साढ़े चार लाख सैंक्शन पोस्ट ऑलरेडी है और रहा साढ़े पाँच लाख की और व्यवस्था करना, सृजन करना। तो साढ़े पाँच लाख सृजन करने में उन्होंने देखा कि कहाँ कहाँ सरकार की लैप्सेज है। तो आपको मैं बता रहा हूँ कि पिछला जो बजट था सरकार का, वो करीब करीब दो लाख तेरह हज़ार, ग्यारह हज़ार करोड़ का बजट था। अब उस बजट का देखेंगे, बजट तो बड़ा लंबा चौड़ा हो गया, लेकिन उस बजट का खर्चा कितना होता है, आप पिछले हर वित्तीय वर्ष का आकलन कर लेंगे, डाटा आंकड़ा उपलब्ध हो जाएगा। तो देखेंगे कि सिक्सटी परसेंट बजट जो है वो खर्च ही नहीं हो पा रहा है, यानी अस्सी, अट्ठासी, बिरासी लाख रुपए खर्च हर वित्तीय वर्ष में नहीं हो पा रहे हैं। तो आप बजट बना रहे हैं दो लाख तेरह हज़ार करोड़ का, ग्यारह हज़ार करोड़ का, और खर्च हो रहा है आपको मात्र चालीस परसेंट। तो यह जो खर्च अनस्पेंड मनी है जो ट्रेजरी में पड़ा हुआ है, उन पैसों को हम रोजगार सृजन में क्यों नहीं लगाए? तो साढ़े पाँच लाख हम लोग क्रिएट करना कौन बड़ी बात थी। अब वो कहाँ कहाँ कौन कौन उद्योग है उसका भी ब्लू प्रिंट तैयार कर रखा है हमारे नेता ने कि हम कृषि पर आधारित कौन सा उद्योग कर सकते हैं, हम मछली पालन से आधारित कौन सा उद्योग कर सकते हैं, हम मखाना से आधारित कौन सा कर सकते हैं। माने तरह तरह के जो चीज़ें यहाँ पर थी, सब्जी से लेकर के और सारी चीज़ों पर हम कौन कौन सा छोटे लघु और मंझोले उद्योग खड़ा करके लोगों को हम रोज़गार दे सकते हैं। तो इस तरह के चीज़ें एक बड़ी बात बनी। दूसरे मुद्दे संकल्प का पत्र का है विद्यार्थियों की रजिस्ट्रेशन फ़ी, जो कंपटीशन भरते हैं, जो और परीक्षाएं देते हैं, उसमें रजिस्ट्रेशन फ़ी लगता था। अब विद्यार्थी सब वर्ग में होते हैं, वो चाहे आरक्षित वर्ग हो या अनारक्षित वर्ग हो। अब यहाँ तक हमारी संकल्प पत्र में घोषणा हुई है कि विद्यार्थी को आने जाने का भी हम लोग फेयर देंगे। तो ये विद्यार्थी की समस्या सॉल्व हो गई, बेरोजगारों की समस्या हो गई। तीसरी बड़ी बात थी किसानों की। किसान आज तक बिहार के अंदर ठगे जाते रहे हैं, हिंदुस्तान के अंदर, और विभिन्न तरह के नारे प्रलोभन दिए जाते हैं, लेकिन उन पर काम कुछ नहीं होता है। लोग जाति में बट करके किसान की बात भूल जाते हैं। लेकिन हमारी ये संकल्प पत्र में इस बात की भी दुहाई दी गई है कि लागत का डेढ़ गुना मूल्य जो है हम किसानों को देंगे, ऐसा हम बिल पास करेंगे, एक्ट बनाएंगे। तो ये मतलब किसी भी तरह से किसानों को घटाव पैदा हो या नहीं हो, बाढ़ आ जाए, सुखाड़ आ जाए, चाहे जो हो जाए, लेकिन हम अपने लागत का डेढ़ गुना मूल्य इसको हम देंगे, ये इंश्योर करेंगे। उसी तरह से नियोजित शिक्षक आप देख रहे होंगे, एक ही विद्यालय में एक ही सिलेबस है और एक ही तरह के शिक्षक, डिग्री वाले शिक्षक, लेकिन उनका तनख्वाह दो तरह का मिलता है। पहले वाले शिक्षक वो हैं जो आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी के राज में बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा चयनित होकर के आए थे, वही आज प्राथमिक शिक्षा का लाज भी रखे हुए हैं। और दूसरे वो शिक्षक हैं जो नियोजित शिक्षक कहलाते हैं, जो पंचायती राज व्यवस्था के द्वारा आए थे। तो इन शिक्षकों की योग्यता वही है, सिलेबस वही है, बच्चे वही है, स्कूल वही है। तो इन्हों लोगों ने मांग किया था कि समान काम के बदले समान वेतन दिया जाए।
आज तक suprme court तक की लड़ाई चली गई, लेकिन बिहार सरकार मानने के लिए अपना हाथ खड़ा कर दिया कि हमारे पास बजट नहीं है। तो आप सोचिए कि nitish kumar को कि एक तरफ 60% बजट का खर्च नहीं करवा रहे हैं और दूसरी तरफ आप ही कहते कि हमारे पास पैसा का अभाव है, तो यह विरोधाभास कैसा है भाई? तो इसलिए नियोजित शिक्षकों का भी उन्होंने घोषणा किया कि हमारी सरकार बनते ही इसको हम समान वेतन देंगे। इस तरह से देखेंगे तो आप करीब करीब 25 पॉइंट इन्होंने शामिल किया, जो कहीं से जाति और धर्म की बात नहीं आती है। हम संविधान की बात करते हैं, हम आरक्षण की बात करते हैं, तो ये सब बातें हमें जब महागठबंधन के संकल्प पत्र में दोहराए हैं तो इससे हमारी साख लोगों में बढ़ी है और एक्सेप्टेंस लोगों का इतना दिख रहा है कि हर जगह तेजस्वी जी का एक हेलीकॉप्टर घूम रहा है मात्र, एक हमारे नेता मात्र घूम रहे हैं और उनको पीछा करने के लिए 2 दर्जन हेलीकॉप्टर घूम रहा है। फिर भी किसी, मैं तो यहाँ तक कह रहा हूँ कि प्रधानमंत्री के भी सभा में वह भीड़ नहीं थी, वह उत्साह नहीं थी जो उत्साह तेजस्वी जी के सभाओं में मिल रही है। तो इसका वजह समझ सकते हैं आप। यह अब वोट में परिणत हुआ कि नहीं होगा, ये बात कहना बेमानी होगा, क्योंकि उनका उत्साह बता रहा है। वो किसी के दबाव में नहीं आ रहे हैं, किसी के बुलावे पर नहीं आ रहे हैं, किसी के भाड़े पर लाए हुए नहीं लोग हैं वो। और उसमें आप अगर माइक्रो लेवल पर आप जाएंगे तो आप देखेंगे कि सब वर्ग के लोग हैं उसमें, जो भाजपा के विरोध हैं, जो आरक्षण के या संविधान के ये रक्षा करना चाहते हैं, जो लोकतांत्रिक मूल्यों में विश्वास करते हैं, वो सारे लोग इकट्ठे हो रहे हैं। और ये सब इकट्ठे जो हैं, बेरोजगार और का सवाल हो, विद्यार्थियों का सवाल हो, किसानों का सवाल हो, मजदूरों का सवाल हो, ये सब सवालों के जो संरक्षक लोग हैं सब इकट्ठे हो रहे हैं। और इसी का नतीजा है कि भारतीय जनता पार्टी ने देखिए अपने घोषणा पत्र में कल दोहरा दिया कि मैं 19 लाख को रोजगार दूंगा। अरे भाई, तुमने पहले इसका कह रहे थे कि बजट कहाँ है, nitish kumar जी कह रहे थे कि पैसा कहाँ से लाओगे और तुम पर विश्वास कैसे करेगा भाई लोग। ये कि प्रधानमंत्री ने आज से कई साल पहले कहा था चुनाव के दरमियान कि मैं 2 करोड़ नौजवान, बेरोजगार नौजवानों को नौकरी दूंगा। बाद में उन्होंने कह दिया कि जुमला है, तो फिर इनका ये भारतीय जनता पार्टी का यह भी 19 लाख वाला जुमला ही हो जाएगा। जब वो 2 करोड़ नहीं मिलाते, 19 लाख मिलने की बात कहाँ से आएगी। तो इसलिए इनकी बातों पर विश्वास नहीं करा है। वो देखा देखी उन्होंने नकल करने की कोशिश की है कि 10 लाख जब तेजस्वी जी दे रहे हैं तो हम उसे बढ़ा चढ़ के कह दें 19 लाख कर दें। इससे बात नहीं हो रही, विश्वास नहीं बन पा रही है हमारे बिहार के मतदाताओं को।
कितनी सीटें आप लोग को आने वाली है सर, क्या प्रिडिक्ट कर रहे हैं?
हम लोग तो 150 से ऊपर सीटें आने की उम्मीद कर रहे हैं। अब उसमें से जितनी सीटें सामने आएगी, लेकिन हम लोग इतना ज़रूर मान के चल रहे हैं कि जितनी हम उम्मीद कर रहे हैं उससे ज़्यादा सीटें मिलेगी। ये एनडीए का जुमला हम लोग नहीं समझ रहे हैं कि वो 234 सीटें आएगी तो 250 सीटें आएगी तो फलाना आएगी तो चिलाना आएगी, उन सब बातों में 200 से ऊपर सीटें आएंगे तो 225 सीटें आएंगे, उन पर विश्वास हम लोग नहीं करते हैं। हम लोग देख रहे हैं कि जितना हम मेहनत कर रहे हैं उससे अधिक सफलताएं मिल रही हैं।
टीवी अखबार तो सर्वे दिखा रहा है सर कि एनडीए को बहुमत है।
कि टीवी अखबार जो दिखा रहा है उस पर बातों पर हम लोग बहुत इत्तेफाक नहीं रखते, इसलिए कि जिनका मीडिया है, टीवी वाले चैनल जो चलाते हैं, वो सब लोग की विश्वसनीयता करीब करीब कहीं ना कहीं से प्रभावित होती है। तो टीवी के विश्लेषण पर अभी पहले, अभी तो प्री मैच्योर्ड होगा, जब चुनाव के दो तीन दिन पहले आते हैं तब मतदाता पूरी तरह मन बनाता है। आज मान लीजिए सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट मतदाता मन बनाए हुए, अभी भी बीस परसेंट का फासला होगा, पंद्रह परसेंट का फासला होगा, दो दिन एक दिन रहेगा तो दस परसेंट का फासला होगा। तो आप ये सोचिए कि अभी हम अस्सी परसेंट का लोगों का ही मत जान रहे हैं, बीस परसेंट का नहीं जान रहे हैं। तो अस्सी परसेंट में भी जो दो दलों का फासला है वो परसेंटेज में बहुत नहीं है। सीट की फासला अंतर हो सकता है ज़्यादा का, लेकिन परसेंटेज वोटों का जब देखेंगे उन्हीं का सर्वे बताता है तो देखेंगे कि बहुत कम है, चार परसेंट, छः परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट तक का हर अलग अलग लोगों का बताया जाए। तो छः परसेंट का फासला को रिकवर करना, इसको क्षतिपूर्ति करना कोई बड़ी बात नहीं है जब समय आएगा नज़दीक तक।
एक एक सवाल और है सर मेरे मन की, जो और गठबंधन बन रहा है, बना है, उससे भी जो चिराग अलग चुनाव लड़ रहे हैं, वहाँ दिल्ली में लोग बात कर रहे हैं कि उससे bjp को फ़ायदा होगा। जो उपेंद्र कुशवाहा का गठबंधन है, इससे क्या लग रहा है आपको, फ़ायदा हो रहा है अलग अलग गठबंधन से? क्योंकि आप ही के गठबंधन से उपेंद्र कुशवाहा निकले हैं और वो जो विकास विकास सहनी जी हैं वो निकले हैं, उसका क्या, उससे कोई नुकसान हो रहा है, कोई समीकरण कैसे देख?
देखिए, इस ये तो मामला अंदरूनी मामला है एनडीए का। अब एनडीए का ये बात अभी तक समझा नहीं पाती है, उसके प्रधानमंत्री से लेकर के नीचे तक का कोई भी कार्यकर्ता कहता है तो यह बात लोगों को हजम नहीं हो रही है कि आखिर भारतीय जनता पार्टी के कई वरिष्ठ नेता लोजपा से चुनाव क्यों लड़ रहे हैं, जो अपनी ज़िंदगी संघ से गुजारी, संघ से एफिलिएशन रहा, वो चाहे रामेश्वर चौरसिया हो, चाहे राजेंद्र सिंह हो, कभी मुख्यमंत्री का उम्मीदवार हुआ करते थे 2015 के चुनाव में, तो वैसे वैसे लोग आज लोजपा से चुनाव लड़ रहे हैं, तो लोजपा से इनका रिश्ता क्या है ये अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाती है। अब यहाँ पर जेडीयू और भाजपा की बात आती है और जेडीयू और भाजपा के दोनों केमिस्ट्री अभी हम लोग देख रहे हैं कि मैच नहीं कर पाती है। तो ये सब मामला उनका अंदरूनी है इसलिए, लेकिन ये इसका प्रतिफल है, इसका रिजल्ट है, फलस्वरूप हम लोग को इसका फ़ायदा ज़्यादा मिल रहा है, नुकसान कम हो रहा है।
तो ये थे प्रोफेसर चंद्रवंशी जो अति पिछड़ा के अध्यक्ष भी हैं आरजेडी के और सुलझे हुए आदमी हैं, बहुत बड़ी बातें नहीं कर रहे हैं।
एक बात और कहना चाहता हूँ, एक इस बार 2020 के चुनाव में, पिछले विगत चुनाव में nitish kumar 15 वर्षों से करीब करीब लालू जी से जो वोट थे पहले से जुड़े हुए 1990 के दशक में, तो 90 में उनके साथ दलित भी जुड़े हुए थे, अति पिछड़ा भी जुड़े हुए थे, सामाजिक न्याय की अच्छी मजबूती थी।
जी जी बताइए।
लेकिन बाद के कालखंडों में किसी न किसी वजह से अति पिछड़ा और दलित इनसे अलग होते गए। लेकिन पुनः दलित भी बड़े पैमाने पर जुड़े हैं राष्ट्रीय जनता दल से और इनके महागठबंधन से। और दूसरा जो वर्ग था सबसे बड़ा, वो डिसाइडेड, डिसाइड करता था सत्ता का, वो था अति पिछड़ा वर्ग। अति पिछड़ा वर्ग के लोगों का झुकाव फिर पुनः हुआ है हमारे महागठबंधन से और ख़ास करके राष्ट्रीय जनता दल से। उसका एक सबसे बड़ा वजह है कि राष्ट्रीय जनता दल ने भी इस बार तेईस चौबीस प्रत्याशी खड़ा किया है अति पिछड़ा वर्ग से। ये बड़ी बात हुई है, जबकि सो कॉल्ड तथा कथित अति पिछड़ों के हिमायती कहने वाले nitish kumar जी ने मात्र अठारह प्रत्याशी खड़ा किया है। तो अठारह के मुकाबले हमने चौबीस प्रत्याशी दिया है, तो यह हमारी सबसे बड़ी उपलब्धि है। और हमने संगठन भी अति पिछड़ों का बनाया है, तो अति पिछड़ों का रुझान इस लिहाज से भी ज़्यादा है।
लेकिन इन तमाम इक्वेशंस के बाद आरजेडी को तारीफ़ करनी होगी आपको, tejashwi yadav की तारीफ़ करनी होगी कि और चंद्रवंशी जी जैसे लोग इंटेलेक्चुअल उनके साथ हैं, जिन्होंने हिंदू मुसलमान और राष्ट्रवाद का जो मुद्दा bjp जो जो इमोशनल कार्ड है वो खेलने में बिहार में असफल रह रही है, दिख रही है, और डेवलपमेंट पर, अनएम्प्लॉयमेंट पर, बेरोजगारी पर, विकास पर बात करने को वो मजबूर हैं। ये आरजेडी के लिहाज से और भारत, मुझे लगता है कि एक अभी से ही पहली बड़ी जीत है। कैमरामैन तारादत्त के साथ शंभू कुमार सिंह, national dastak, पटना।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।